और केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अपना पांचवा budget पेश किया और उत्तराखंड के कैबिनेट मंत्री डॉक्टर प्रेमचंद अग्रवाल ने संसद में निर्मला सीतारमण द्वारा पेश किए गए budget को सुना और budget में वित्त मंत्री ने बड़े ऐलान किए, जहां अब राष्ट्रीय पहचान जो है वो पैन कार्ड बनेगा और वहीं महिलाओं और वरिष्ठ नागरिकों के लिए बड़ी राहत लेकर ये budget आया और भी कई इस पर budget में ऐलान किए गए। उत्तराखंड के वित्त मंत्री ने इसको लेकर क्या कुछ कहा, उन्हें सुनते हैं।
आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए उत्तराखंड के वित्त मंत्री प्रेमचंद अग्रवाल जी, इनसे बातचीत करते हैं। सर, इस budget को पहली नज़र में आपकी प्रतिक्रिया के तौर पर हम कैसे समझें? ये आम आदमी के लिए कितना हितकारी budget होने वाला है?
देखिए, मैं जिस प्रकार से आज सेंसेक्स में उछाल आया है, जिस प्रकार से पाँच लाख से सात लाख की आयकर में छूट पूरी तरह से दी गई है और पुरानी जो हमारी स्कीम है उसमें कटौती करके यानी सात से पाँच स्लैब्स में लाने का काम किया गया, तो मैं इसे बहुत संतुलित budget के रूप में महसूस करता हूं। और जिस प्रकार से ये budget माननीय हमारी केंद्रीय वित्त मंत्री जी ने पेश किया है और हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में जिस प्रकार से हर वर्ग को इसमें साधने का काम किया गया है, मैं कह सकता हूँ ये बहुत अनुशासित budget है, बहुआयामी budget है और आने वाले समय पे इसका जब असर दिखाई देगा तो इसे कहता तो कह सकता हूँ बहुमुखी ये budget है। और चारों तरफ, चाहे किसानों की बात करें, युवाओं की बात करें, महिलाओं की बात करें, हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाने की बात करें और रोजगार बढ़ाने की दृष्टि से बात करें, तो सभी दृष्टि से ये budget बहुत ही अच्छा budget है, बहुत सुंदर budget है। और शायद कुछ लोगों ने तो इतनी उम्मीद नहीं की होगी, उससे ज़्यादा देने वाला ये budget इस बार माननीय हमारी वित्त मंत्री जी ने पेश किया है।
सर, उत्तराखंड के लिहाज से अगर देखें तो इसे आप कैसे देखते हैं, क्योंकि कई एयरपोर्ट साथ के विस्तार की बात कही गई है, ये कितना बेनिफिट होगा उत्तराखंड के लिहाज से, उत्तराखंड स्टेट की नज़र से समझें?
आप जानते हैं जब हमारे यहाँ जौली ग्रांट एयरपोर्ट बना तो पर्यटन और तीर्थ तीर्थ यात्रा दोनों बढ़ी थी और उसी दृष्टि से अब पचास और नए एयरपोर्ट्स बढ़ाने का काम हमारे इस budget में किया गया है, उसका प्रावधान किया गया है। तो मैं मान के चलता हूँ इससे जहाँ पर्यटन दृष्टि से भी लाभ होगा, व्यापारिक दृष्टि से भी लाभ होगा और जो प्रावधान अन्य क्षेत्रों में किए गए हैं उससे निवेश बढ़ने की जो बात मैं महसूस कर रहा हूँ, तो ऐसी स्थिति में हमारे उत्तराखंड को इस दोनों दृष्टि से बहुत बड़ा लाभ आने वाले टाइम पे हमें दिखने को मिलेगा।
सर, मौजूदा मोदी सरकार का ये अंतिम budget है, अगले budget वर्ष में सरकार चुनाव मोड में होगी। budget में जो आयकर की सीमा पाँच से सात की गई, दो लाख रुपए की और रियायत दी गई, तो क्या न माना जाए लोकसभा चुनाव को देखते हुए थोड़ा सा रिझाने की भी एक कोशिश है जो बीते दिनों से लोग नुकसान उठा रहे थे?
<laughs> नहीं, ऐसा नहीं है। आप यूं कह सकते हैं कि माननीय प्रधानमंत्री जी का एक ही मूल मंत्र है, सबका साथ सबका विकास। और लगातार अपने जब भी budget पेश किया गया, हर बार नई चीज, नई चीज़ें उसमें प्रस्तुत की गई हैं। और जिस प्रकार से आज पूरे वैश्विक दृष्टि से हम देखें तो मंदी का दौर है, उसमें हमारा मजबूत अर्थव्यवस्था की दृष्टि से ये budget पेश हुआ है। और आप देखिए पाँच लाख से सात लाख रुपया जो आयकर में छूट दी गई है, ये तो वास्तव में बहुत अच्छा budget कह सकते हैं। हर वर्ग इसमें बहुत संतुष्ट दिखाई दे रहा है और चारों तरफ से जिस प्रकार से मैंने कहा कि सेंसेक्स में उछाल आया है, तो मान के चलिए सबने इसको पसंद किया है। और धीरे धीरे जब लोग इसको पूरे और विस्तार से समझेंगे तो मैं ये कह सकता हूँ कि बहुत ही राहत देने वाला जनहित का ये budget है, आम जनता का ये budget है और जनता के लिए बहुत संतुलित budget ये मैं कह सकता हूँ।
तो ये थे उत्तराखंड के वित्त मंत्री डॉक्टर प्रेमचंद अग्रवाल, जिन्होंने कहा ये जो budget है ये आम आदमी का budget है और आयकर की स्लैब में जो रियायत दी गई उससे निश्चित तौर पर आम आदमी को बड़ा फायदा होगा। कैमरा सहयोगी अंजीत के साथ Sudeep Jain, news one India.